नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। वंदे भारत मिशन थ्री के तहत भारत और अमेरिका के बीच 10 नए विमान उड़ान भरेंगे। इसका परिचालन 20 जून से 3 जुलाई के बीच किया जाएगा। इसमें से चार न्यूयॉर्क, चार वाशिंगटन, एक सैन फ्रांसिस्को और एक शिकागो से भारतीयों को लेकर स्वदेश लौटेगा। आपको बता दें कि एयर इंडिया की वेबसाइट पर 13 जून शाम छः बजे से इसकी बुकिंग शुरू की जाएगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में प्री मानसून की बारिश शुरू हो चुकी है। शुक्रवार को सुबह से राजधानी रांची समेत कई जिलों में हल्की बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार आज लगभग सभी जिलों में छिटपुट बारिश होगी। मौसम पूर्वानुमान के तहत बताया गया है कि अगले 16 जून तक रांची समेत आसपास के क्षेत्रों में बादल छाए रहेंगे और हल्के से मध्यम दर्ज की बारिश होगी। मैट्रिक व इंटर का रिजल्ट जुलाई में। मैट्रिक व इंटर साइंस व कॉमर्स का रिजल्ट एक साथ जारी किया जाएगा, जो जुलाई के प्रथम सप्ताह में जारी होने की संभावना है। मैट्रिक की कॉपियों का जांच अंतिम चरण में है। मैट्रिक की कॉपी जांच 20 जून तक पूरी हो जाएगी, जबकि इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन 25 जून तक पूरी होने की संभावना है। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अरविंद प्रसाद सिंह ने बताया कि मूल्यांकन पूरा होने के साथ जल्द से जल्द रिजल्ट देने का प्रयास रहेगा। झारखंड में आज 50 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो चतरा से तीन, पूर्वी सिंहभूम से चार, गुमला से उन्नीस, लातेहार से दो, पलामू से सात, रामगढ़ से चार, रांची से तीन, सिमडेगा से तीन, पश्चिमी सिंहभूम से चार, देवघर से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 1607 से बढ़कर सोलह हो गई, जबकि छः सौ पचासी लोग स्वस्थ हुए और आठ की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या तीन लाख नौ हज़ार छः सौ तीन है, जबकि एक लाख चौवन हज़ार दो सौ इकतीस लोग स्वस्थ हुए और अठासी सौ नब्बे की मृत्यु हो गई। एक्टिव केस कहाँ कितना? रांची बत्तीस, बोकारो पाँच, चतरा अठारह, देवघर एक, धनबाद बासठ, दुमका जीरो, पूर्वी सिंहभूम एक सौ उनासी, गढ़वा अट्ठाईस, गिरिडीह बीस, गोड्डा जीरो, गुमला उनसठ, हजारीबाग पैंतीस, जामताड़ा छब्बीस, खूंटी ग्यारह, कोडरमा छप्पन, लातेहार छब्बीस, लोहरदगा उन्नीस, पाकुड़ चौबीस, पलामू तेरह, रामगढ़ इक्यानवे, साहिबगंज जीरो, सरायकेला पच्चीस, सिमडेगा एक सौ संतानवे, पश्चिमी सिंहभूम सैंतीस हैं। पारा शिक्षकों का मानदेय भुगतान बीस जून तक। राज्य के पारा शिक्षकों को दो माह के बकाया वेतन का भुगतान 20 जून तक हो जाएगा। शिक्षा मंत्री ने मानदेय भुगतान की स्वीकृति दे दी है। राज्य के इकसठ हजार पारा शिक्षकों को अप्रैल व मई माह का मानदेय नहीं मिला है। आपको बता दें कि मानदेय भुगतान को लेकर जिला द्वारा जानकारी पोर्टल पर अपलोड कर दी गई है। ऐसे में राज्य के इकसठ हजार पारा शिक्षकों को मानदेय भुगतान 20 जून तक हो जाएगा।
ग्यारहवीं बोर्ड का रिजल्ट 30 जून तक। जैक द्वारा ली गई ग्यारहवीं बोर्ड परीक्षा की कॉपियों की जांच पूरी हो गई है। जैक ने बताया कि ग्यारहवीं बोर्ड का रिजल्ट जून माह के अंत तक जारी किया जा सकता है। आपको बता दें कि राज्य में इंटर कला में राजनीतिक शास्त्र व समाज शास्त्र विषय में परीक्षकों की कमी है। इंटर कॉलेज के शिक्षकों के भरोसे दोनों विषयों की कॉपी की जांच हो रही है। बीआरओ की स्पेशल ट्रेन रद्द। झारखंड से 1500 श्रमिकों को दुमका से लद्दाख ले जाने वाली ट्रेन रद्द हो गई है। यह ट्रेन शुक्रवार को दुमका स्टेशन से रवाना नहीं हो सकी। इसी के साथ ही मुख्यमंत्री Hemant Soren का कार्यक्रम भी रद्द हो गया। दुमका जिला उपायुक्त राजेश्वरी बी ने कहा कि ट्रेन को रद्द क्यों किया गया, इसकी स्पष्ट जानकारी उन्हें नहीं है। उन्होंने कहा कि 13 या 14 जून को यह ट्रेन रवाना हो सकती है। उपायुक्त ने कहा कि ट्रेन का शेड्यूल सीमा सड़क संगठन बीआरओ के अधिकारियों ने तैयार किया था, उन्हीं की ओर से रद्द की गई होगी। आपको बता दें कि सिर्फ दुमका जिला के 400 से अधिक श्रमिक लेह लद्दाख जाने के लिए पहुंच चुके थे। चार चरणों में खुलेंगे स्कूल। अनलॉक खत्म होने के बाद राज्य के पहली से बारह तक के सरकारी स्कूल एक साथ नहीं खुलेंगे। स्कूलों को चार चरणों में खोला जाएगा। आपको बता दें कि हाई स्कूल और प्लस टू स्कूल जुलाई में खुल सकेंगे, तो वहीं पहली से आठवीं की कक्षाएं अगस्त माह में शुरू होगी। इसके साथ ही बड़े स्कूल में दो शिफ्ट में पढ़ाई शुरू की जाएगी और हर कक्षा के शुरू और छुट्टी होने का समय अलग-अलग होगा। झारखंड में अब संक्रमण के मामले घटने की उम्मीद। स्वास्थ्य सचिव नितिन मदन कुलकर्णी ने कहा है कि मई में जितने प्रवासी आए थे उसकी तुलना में जून में अब प्रवासियों का आना कम हो गया है। झारखंड में एक मई से पाँच जून तक प्रवासी काफ़ी संख्या में आ रहे थे, थोड़ा कम हुआ है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार 15 जून के बाद से संक्रमण के मामलों में कमी आएगी। आपको बता दें कि झारखंड में अब तक संक्रमण की कुल जांच एक लाख एक हज़ार छः सौ नौ लिए जा चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाज दीपिका की शादी में रोड़ा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर झारखंड को गौरवान्वित करने वाली तीरंदाज दीपिका कुमारी की शादी 30 जून को है। विवाह स्थल के रूप में डोरंडा जैप वन स्थित खुखरी गेस्ट हाउस को बुक किया गया था। पुलिस मुख्यालय द्वारा अचानक 10 जून को अलॉटमेंट कैंसिल कर दिया गया और बताया गया कि सेलिब्रिटी खिलाड़ी होने के कारण उनकी शादी में 50 से ज़्यादा लोगों की भीड़ जमा होगी, इसलिए अलॉटमेंट कैंसिल कर दिया गया है। पलामू में नक्सलियों के साथ पुलिस की मुठभेड़। झारखंड के पलामू जिला में टीपीसी उग्रवादी की शुक्रवार को पुलिस के साथ मुठभेड़ हो गई। मनातू के जंगलों में हुए मुठभेड़ में पुलिस को भारी पड़ता देख टीपीसी के उग्रवादी जंगलों में भाग खड़े हुए। आपको बता दें कि नक्सलियों के भागने के बाद पुलिस को कई हथियार व नक्सली सहायता बरामद प्राप्त हुई है।
लोहरदगा में 415 एकड़ में बिरसा हरित ग्राम योजना। लोहरदगा जिला अंतर्गत तिरपन पंचायतों के चौरानवे गांवों में बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत 415 एकड़ में कार्य की स्वीकृति मिल गई है। इसके तहत चौरानवे गांवों के पाँच सौ अंठावन लाभुकों के लिए चार सौ छियासी योजनाओं में से चार सौ तिहत्तर योजनाओं की हरी झंडी मिल गई है। आपको बता दें कि वर्तमान में तीन सौ उनतीस एकड़ में बागवानी के लिए कार्य शुरू कर दिया गया है। छठी, सातवीं, आठवीं के सरकारी स्कूलों के बच्चे का होगा बेस लाइन असेसमेंट। राज्य के सरकारी स्कूल के छठी, सातवीं, आठवीं के बच्चों का बेस लाइन असेसमेंट किया जाएगा। महामारी के आपदा के बाद स्कूल खुलने पर एक सप्ताह के अंदर बच्चों का असेसमेंट किया जाएगा। बता दें कि ओएमआर सीट पर होने वाले इस असेसमेंट में छठी, सातवीं, आठवीं के बच्चों से क्लास नीचे पाँच, छः, सात के प्रश्न पूछे जाएंगे ताकि उनका बेस का पता चल सके। धनबाद में मनरेगा में गड़बड़ी, प्रतिशत लेकर जॉब कार्ड से निकासी। धनबाद जिला के अधिकांश पंचायत में चल रहे महात्मा गांधी राष्ट्रीय गारंटी अधिनियम में जॉब कार्ड दो, पाँच प्रतिशत लोग का हाल चाल चल रहा है। आपको बता दें कि यह हाल तब चल रहा है जब राज्य सरकार की योजना अधिक से अधिक संख्या में लोगों को मनरेगा के तहत रोजगार उपलब्ध कराने की है। फीस मुद्दे पर शिक्षा मंत्री के विरोध में झारखंड एकता मंच। स्कूल फीस के मुद्दे पर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के विरोध में कई लोग मुखर हो गए हैं। शुक्रवार को झारखंड एकता मंच के नेताओं ने प्रेस बयान जारी कर कहा कि शिक्षा मंत्री ने दो महीना के फीस जमा करने की बात कही, लेकिन वर्तमान समय में लोगों को आजीविका ही संकट में है। ऐसी स्थिति में शिक्षा मंत्री के साथ साथ स्कूल प्रबंधन को भी खुद ही स्कूल फीस माफ कर मानवता का परिचय देना चाहिए था। पलामू व इंटरसिटी एक्सप्रेस चलाने की मांग सांसद। सांसद विष्णु दयाल राम ने पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर के महाप्रबंधक को पत्र लिख पलामू एक्सप्रेस व इंटरसिटी एक्सप्रेस को शुरू करने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि विगत तीन माह से लॉकडाउन के दौरान रेल मार्ग से लोगों का आवागमन पूरी तरह से नहीं हो सका है। झारखंड के चौवन लाख परिवार पी सकेंगे नल का जल, केंद्र ने पाँच सौ बहत्तर करोड़ की दी मदद। जल जीवन मिशन के तहत झारखंड के सभी चौवन लाख ग्रामीण परिवार तक नल से जल पहुंचाने के लिए केंद्र सरकार ने झारखंड सरकार को बड़ी मदद दी है। इस योजना के तहत केंद्र सरकार ने पाँच सौ बहत्तर करोड़ रुपए झारखंड सरकार को मंजूर किए हैं। विधायकों को आवास आवंटन में नियमों का पालन हो, बाबूलाल मरांडी। झारखंड के भाजपा विधायक दल के नेता और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने विधायकों को आवास आवंटन में नियम कानून की अनदेखी कर भेदभाव बरतने पर नाराजगी जताई है। श्री मरांडी ने मुख्यमंत्री को पत्र लिख पूर्व से चली आ रही आदर्श परंपरा का पालन करने की सलाह दी है।
2018 के सुखाड़ पीड़ित किसानों को सरकार देगी मुआवजा। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने सभी उपायुक्तों को निर्देश दिया है कि जिन किसानों को वर्ष 2018 के सुखाड़ के मुआवजा की प्राप्ति नहीं हुई है और जो पीड़ित किसान हैं, उनकी रिपोर्ट भेजी जाए ताकि विभाग कार्रवाई कर उन्हें मदद की जा सके। 40 लाख विद्यार्थियों के खाते में साइकिल और छात्रवृत्ति के पैसे अब जाएंगे। झारखंड के विद्यार्थियों के खातों में छात्रवृत्ति, पोशाक और साइकिल मद की राशि जानी शुरू हो जाएगी। झारखंड सरकार ने इस संकट काल में इन मदों में राशि भुगतान पर लगाई रोक हटा ली है। वित्त सचिव हिमानी पांडे ने इसके आदेश जारी कर दिए हैं, जिससे लगभग 40 लाख विद्यार्थियों को लाभ मिलेगा। रिम्स के वार्डों में संक्रमण टेस्ट के बाद होगी भर्ती। रिम्स में इलाज के लिए आने वाले मरीज को भर्ती होने से पहले अपना संक्रमण टेस्ट कराना होगा, जो टेस्ट रिम्स में ही होगी। रिम्स प्रबंधन ने यह निर्णय वार्डों में भर्ती मरीजों में संक्रमण की पुष्टि होने के बाद लिया है। रिम्स ने भर्ती होने वाली मरीज की पहले जांच कराई जाएगी, उसके बाद उन्हें वार्ड में भर्ती कराया जाएगा। क्वारंटाइन में चौदह दिन बिता चुके श्रमिकों के लिए रोजगार का रजिस्ट्रेशन। सरकारी क्वारंटाइन में चौदह दिन बिता चुके श्रमिक घर भेजे जाएंगे, साथ ही रोजगार के लिए उनका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। पश्चिमी सिंहभूम के उपायुक्त अरबा राजकमल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जिला के सभी अनुमंडल पदाधिकारी, अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी, बीडीओ, सीओ, थाना प्रभारियों के साथ बातचीत कर दी। रांची में फिर महंगा हुआ पेट्रोल डीजल। पेट्रोलियम कंपनी ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में फिर से वृद्धि कर दी है। इसके साथ ही रांची में पेट्रोल की कीमतें तिहत्तर रुपया अठहत्तर पैसा प्रति लीटर तो डीजल की कीमत उनहत्तर रुपया अट्ठाईस पैसा प्रति लीटर हो गई है। लालू प्रसाद की सजा बढ़ाने वाली याचिका पर सुनवाई टली। झारखंड हाई कोर्ट ने चारा घोटाला मामला में सजायाफ्ता बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद सहित पाँच की सजा बढ़ाने संबंधित याचिका पर सुनवाई नहीं हो पाई। जस्टिस एच सी मिश्र और जस्टिस राजेश कुमार ने सुनवाई किसी दूसरी सक्षम बेंच में करने की बात कही। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.